मेरे परिवारजनों हमारे शास्त्रों में कहा गया है जिवेशु करुणा चापी मैट्री तैशु विधी अताम अर्थात जीवों पर करुणा के जे और उन्हें अपना मित्र बनाईए हमारे तो ज्यादातर देवी देवताओं की सवारी ही पसुपक्षी हैं बहुत से लोग मंदीर जाते हैं भगवान के दर्शन करते हैं लेकिन जो जीव जन्तुन की सवारी होते हैं उस तरब उतार ध्यानी नहीं देते हैं ए जीव जन्तुन हमारी आस्था के केंद्र में तो रहने ही चाहिए हमें इनका हर संभव सवरक्षन भी करना चाहिए बिते कुछ वर्षों में देश में शेर, बाग, तेंदुआ और हाथियों की संख्या में उत्सा वर्दक बढ़ोतरी देखी गई है कई और प्यास भी निरंतर जारी है ताकि इस धर्ती पर रह रहे दूसरे जीव जन्तों को बचाया जा सके ऐसा ही ये कनोखा प्रयास राजस्तान के पुष्कर में भी किया जा रहा है यहां सुखदेव भड़जी और उनकी टीम मिलकर बन्ने जीवों को बचाने में जुटे हैं और जानते हैं उनकी टीम का नाम क्या है उनकी टीम का नाम है कोबरा एक खतरनाक नाम इसलिए है क्योंकि उनकी टीम इस ख्षेत्र में खतरनाक सापों का रेस्क्यू करने का काम भी करती हैं इस टीम में बड़ी संख्या में लोग जुडे हैं जो सिर्फ एक कॉल पर मोके पर पहुंचते हैं और अपने मीशन में जुड जाते हैं सुखदेव जी की इस टीम ने अब तक तीस हजार से ज्यादा जहरीले सापों का जीवन बचाया है इस प्रयास से जहां लोगों का खत्रा दूर हुआ है वहीं प्रकृति का समरक्षन भी हो रहा है यह टीम अन्य बिमार जानवरों की सेवा के काम से भी जुड़ी हुई है